गुड मॉर्निंग, सत श्री अकाल ते आदाब ते नमस्कार ते वनकम ते जय हिंद। आ गया ਤੁਹਾਡਾ अपना डॉक्टर DR NAVNEET KALRA। और एक गाना याद आ गया, समुंदर में नहा के बहुत नमकीन हो गई हो। और आज का टॉपिक है चुकंदर में नहा के बहुत लाल लाल हो गई हो। अ, चुकंदर कई लोगों को बहुत अच्छा लगता है और कई लोगों को बहुत ख़राब। क्यों है अच्छा और क्यों है ख़राब? मैं टेस्ट की वजह से बता रहा था वैसे कि टेस्ट में कुछ लोगों को अच्छा लगता है और कुछ लोगों को बहुत ख़राब लगता है, लेकिन आज बताने जा रहा हूँ कि कुछ लोग इसको भूल के भी ना खाएं। कौन से वो लोग हैं जो इसको खाएंगे तो मुसीबत में आ सकते हैं। बने रहिए, कहीं मत जाइए। मैं जा रहा हूँ समुंदर, सॉरी चुकंदर को लेने के लिए। आपके सामने यूं गया और यूं आया। तो दोस्तों ऐसा है, चुकंदर एक ऐसी, अ, BEETROOT, जिसको अंग्रेजी में BEETROOT बोलते हैं चुकंदर को, इसका टेस्ट एक ऐसा टेस्ट होता है कि जो कुछ लोगों को अच्छा लगता है, कुछ लोगों को नहीं अच्छा लगता। और ज़्यादातर लोग इसको एज ए सैलेड की फॉर्म में या फिर जूस की फॉर्म में लेते हैं, BEETROOT JUICE। और खाली BEETROOT का जूस पीना मुश्किल होता है, तो इसलिए उसमें कुछ, कुछ लोग अदरक मिला देते हैं, कुछ लोग कुछ और मिला देते हैं, टमाटर मिला देते हैं, वेजिटेबल जूस मिक्स करके पीते हैं। आ, क्या रोज़ वेजिटेबल जूस पीना चाहिए ये वाला चुकंदर वाला जूस? क्या कोई नुकसान भी हो सकता है? चलिए पहले बताता हूँ, सबसे पहले ये बता दूँ कि आखिर इसमें है क्या ऐसा, और कुछ लोगों के लिए बहुत बेनिफिशियल भी है, ये भी बता दूँ। पहले बेनिफिट्स बता देता हूँ, फिर बताऊंगा वो लोग जो इसको भूल कर भी ना पिए, जिनको नुकसान हो सकता है BEETROOT JUICE से। BEETROOT JUICE में खास बात क्या है, BEETROOT के अंदर, चुकंदर के अंदर नाइट्रेट्स होता है जो कन्वर्ट होता है नाइट्रिक ऑक्साइड में, जो ब्लड वेसल्स को डायलेट करता है और ब्लड प्रेशर के लिए क्या, जिनका हाई ब्लड प्रेशर है उनके बीपी को ये कम करता है। तो हाई ब्लड प्रेशर वाल-, वालों के लिए तो एक तरह से वरदान है। इसके साथ साथ इसके अंदर एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी होती है, एंटी ऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी होती है, बहुत सारे मिनरल्स होते हैं, फोलेट है, मैग्नीशियम है, क्या और, अ, पता नहीं, मैं बता नहीं सकता हूँ, इतने सारे विटामिन सब कुछ है। उसके बावजूद कुछ लोगों के लिए ये ठीक नहीं है। लेकिन आज पहले बता दूं किन लोगों के लिए बेनिफिशियल है। जैसे कि मैंने पहले बताया, हाई ब्लड प्रेशर वालों के लिए तो वरदान है भाई, आप तो आराम से पियो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। नंबर एक, हाई ब्लड प्रेशर वालों के। दूसरा, जिन्होंने अपना स्टेमिना बढ़ाना है, परफॉर्मेंस बढ़ानी है, एथलीट्स वगैरह, ये लोग पीते हैं, तो ये एक्सरसाइज को बढ़ाता है, स्टेमिना को बढ़ाता है। डाइजेशन के लिए भी अच्छा है क्योंकि फाइबर होता है, तो उनके लिए भी अच्छा है जिनको कॉन्स्टिपेशन रहता है। इरेक्टाइल डिसफंक्शन, जिनको इरेक्टाइल डिसफंक्शन रहता है, हमारी उम्र में छोड़ो, तो उनके लिए ये, अ, बहुत अच्छा है क्योंकि नाइट्रिक ऑक्साइड होता है जो कि ब्लड वेसल को डायलेट करता है, तो उनके लिए भी अच्छा है जिनको इरेक्टाइल डिसफंक्शन रहता है। इम्यूनिटी के लिए भी बहुत अच्छा बताते हैं कि इम्यूनिटी को स्ट्रेंथन करता है क्योंकि एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी है, एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी है, ठीक है।
और हार्ट के पेशेंट में ये भी स्टडी हुई है कि हार्ट के जो फेलियर के पेशेंट होते हैं, उनकी जो मसल वीक हो जाती है, उसको भी कुछ हद तक ये इम्प्रूव कर सकता है बीटरूट, क्योंकि अल्टीमेटली सब में वही है कि नाइट्रिक ऑक्साइड है इसके अंदर। और डिमेंशिया को ये कम करता है, मतलब याददाश्त वगैरह जैसे ओल्ड एज में कम होनी शुरू हो जाती है, इसको हम डिमेंशिया बोलते हैं, एल्जिमा डिजीज बोलते हैं, उसके प्रोग्रेशन को भी स्लो करता है बिकॉज एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज में होती हैं। Iron, magnesium, sodium, folate, manganese, पता नहीं क्या क्या है इसके अंदर, तो काफ़ी सारी प्रॉपर्टीज़ हैं इसके अंदर, मिनरल्स हैं, विटामिन्स हैं। कोलेस्ट्रॉल को भी कम करता है और हार्ट के लिए तो मैंने बता ही दिया हेल्दी है, हाँ, हाई बीपी वालों के लिए हेल्दी है, कैंसर के रिस्क को भी कम करता है। अब मैंने इतनी सारी अच्छी अच्छी चीज़ें बताई हैं, अब काम की बात तो तीन चीज़ों के लिए तो बहुत अच्छा है, हार्ट के लिए, लंग्स के लिए, मसल के लिए। लेकिन अब आते हैं असली कहानी पे, जो मैंने आपको बोला कि कुछ लोगों के लिए ये महंगा साबित हो सकता है। चुकंदर देखने में बड़ा अच्छा होता है, कलर इतना कलरफुल होता है, बिल्कुल लाल लाल, है ना। तो ये जो लाल लाल है ना, तो कई लोगों के लिए बड़ा मुसीबत का कारण <laughs> बन जाता है। सुबह उठते हैं जब पोटी करते हैं तो उनको लगता है ब्लड आ गया, अब वो भूल जाते हैं कि उन्होंने तो कल BEETROOT JUICE पिया था, तो लाल रंग की पोटी, आपका यूरिन भी लाल रंग का आ सकता है, इतना लाल लाल है। तो घबराना मत, हालांकि ये बीट यूरिया बोलते हैं इसको, इससे कोई नुकसान नहीं होता, लेकिन एक आदमी को heartattack हो सकता है अपना <clears throat> पोटी यूरिन देख के। ये एक तो साइड इफेक्ट कह लो या जो भी कह लो। दूसरा, जिनका ब्लड प्रेशर लो रहता है उनके लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। तो जिनका बीपी लो रहता हो, क्योंकि ब्लड प्रेशर को लो करता है, नाइट्रिक ऑक्साइड, नाइट्रेट्स होते हैं, नाइट्रिक ऑक्साइड में कन्वर्ट होता है और ब्लड वेसल को खोल देता है। तो इसलिए जिनके बीपी ऑलरेडी लो हैं वो तो बिल्कुल भी भूल के बिना लें, बीपी लो हो जाएगा, वहीं गिरे पड़े होगे ताकत के चक्कर में, यूं दिखाने के चक्कर में, एस आर के बनने के चक्कर में, के आर के बन के वापस आ जाओगे। और क्या, इसके अंदर जो ऑक्सलेट बहुत ज़्यादा होता है, ऑक्सलेट ज़्यादा होता है, इसलिए किडनी स्टोन बनने के चांसेस रहते हैं। इसलिए जिनको गाउट ऑलरेडी है, जिनका यूरिक एसिड बढ़ा हुआ होता है, गाउट है, है ना, आर्थराइटिस है, उनके लिए भी ये ठीक नहीं है। तो मैंने तीन लोगों के लिए बताया, एक तो जिनका बीपी लो रहता है नंबर वन, नंबर दो जिनको किडनी स्टोन और किडनी स्टोन बनने की टेंडेंसी है जिनको, सपोज कि पहले भी एक बार बन चुका है, तो वो लोग भी इससे दूर ही रहें, कोई ज़रूरी नहीं है ऐसा, और भी बड़ी दुनिया में चीज़ें पीने को। तीसरा, जिनको आर्थराइटिस है, गाउट है, तो वो लोग भी इससे दूर रहें। शुगर के पेशेंट क्या इसको ले सकते हैं? भाई कभी कभार एक आधा छोटा मोटा लेना ठीक है, लेकिन शुगर को बढ़ा सकता है, तो आप भी सोच के लें। तो शुगर वाले पेशेंट के लिए भी कोई बहुत अच्छा नहीं है। और अब वो लोग जिनको ताकत की दवाइयाँ चाहिए, जवानी की दवाइयाँ चाहिए, वो लोग इसको पिएंगे और बीपी तुम्हारा रहता है लो, है ना, तो एक तरह से इसको वो बोलते हैं देसी वायाग्रा, है ना, क्योंकि इरेक्टाइल डिसफंक्शन में काम आता है। तो इसीलिए पहले अपना बीपी शीपी चेक करा लो इसको खाने मर्दानगी दिखाने से पहले, ठीक है। तो ये ना हो फिर वही क्या <clears throat> <clears throat> चुकंदर में नहा के और भी नमकीन हो गई हो। तुम नमकीन नहीं हो गए, तुम्हारा बेड़ा का रखना हो जाए कहीं। फिर बता रही हूँ भैया, हैं, होशोवास में खाना, और ये नहीं कि बस अब बता दिया डॉक्टर साहब ने कि भाई पावर बढ़ाता है, ये करता है। अब सुबह से लेके एक एक किलो BEETROOT खाए जा रहे हैं, जूस पे जूस पिए जा रहे हैं। क्यों? नई नई शादी हुई है हनीमून पे, वहीं गिरा पड़ा होगा कोने में कहीं, हनीमून में पता चला तेरी बॉडी लेके ही आ रहे हैं वहाँ से, मतलब बॉडी मतलब उठा के ला रहे हैं होटल में, आगे तुझे आराम आ जाएगा, चिंता ना कर। इतना बुरा मैं नहीं सोच सकता आप लोगों के लिए। थैंक यू वेरी मच, शुक्रिया। अच्छा लगे थोड़ा मजाकिया अंदाज में बता देता हूँ जिससे कि आपकी दिन भर की टेंशन थोड़ी कम हो जाए, हैं। तो इस बच्चे को थोड़ा सा सब्सक्राइब कर देना। इसराइल और गाजा पट्टी से अगर आपको हमास से कुछ वक्त मिल जाए तो हमारा भी ये चैनल देख के कुछ इसको सब्सक्राइब कर देना, हैं। चलिए, थैंक यू वेरी मच. आपका अपना लौंडा DR NAVNEET KALRA फिर मिलता है एक नए टॉपिक के साथ। कैसा लगा ये टॉपिक बताइएगा कमेंट्स में। शुक्रिया। ज़र्रा नवाजी।